Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों, आज है 25 फरवरी और आज की इस वीडियो में हम 25 फरवरी से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को कुछ जानकारी दे दूं। देखिए, जो भी स्टूडेंट SSC एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है इस मोमेंट में टेस्ट सीरीज़ को रिलीजियसली फॉलो करना। ऐसे एग्ज़ाम बैक टू बैक आने ही वाले हैं, तो टेक्स्ट बुक जिसके टेस्ट सीरीज़ एक करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट अभी तक अटेम्प्ट कर चुके हैं, उनके पास में आप लोगों को SSC CGL के लिए तीन सौ तिरसठ मॉक और SSC CHSL के लिए दो सौ बयासी मॉक, SSC CPO के लिए एक सौ पच्चीस मॉक, इसके अलावा SSC स्टेनोग्राफर के लिए इकसठ मॉक और इसके अलावा भी IB ASIO के, जो कि IB के एग्ज़ाम है, इसके लिए आप लोगों को छिहत्तर फुल मॉक टेस्ट मिलेंगे। इसके साथ ही RRB और NTPC की भी तैयारी के लिए कुछ 330 मॉक ये आप लोगों को मिल जाएंगे। और अभी टेक्स्ट बुक का एनिवर्सरी ऑफर भी चल रहा है, जहां 299 में आप लोगों को Testbook Pass मिल जाएगा, जिसमें कि 200 एग्ज़ाम के लिए 12000 प्लस मॉक मिल सकेंगे। तो आपको स्टडी पॉइंट मतलब कि STUDY10 इस कूपन को अप्लाई करना है और इससे आप लोगों को तीस रुपये एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल सकेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस देश ने महिलाओं के लिए सशस्त्र बल में प्रवेश की अनुमति दे दी है? तो ये अनुमति अभी हाल ही में दी गई है सऊदी अरेबिया के द्वारा। तो देखिए, यहाँ महिलाओं के अधिकार सीमित है और यहाँ शरिया कानून का सख्ती से पालन किया जाता है। हालांकि 2017 में मोहम्मद बिन सलमान जब यहाँ के क्राउन प्रिंस बने थे तो इन्होंने महिलाओं के स्थिति में सुधार लाने के लिए काफ़ी सारे प्रयास भी किए थे। और सऊदी अरेबिया में महिला महिलाओं के अधिकारों को बढ़ाने के लिए ये ऐतिहासिक फैसला है कि इन्हें अब सशस्त्र बल में शामिल होने दिया जा रहा है, क्योंकि यहाँ मुस्लिम औरतों पर काफ़ी सारी चीज़ों में पाबंदी रहती है। बीते कुछ वर्षों में यदि देखा जाए तो इन्हें चुनाव में शामिल होने का भी अधिकार दिया गया है। और देखिए, महिलाओं को बीते वर्ष में कौन-कौन सी इजाज़त दी गई है, इसके लिए मैंने आप लोगों के लिए एक लिस्ट तैयार की है। जैसे कि 2015 में इन्हें चुनावों में मतदान देने की अनुमति दी गई, 2017 में इन्हें वाहन चलाने की अनुमति दी गई, 2019 में ये तलाक के लिए अर्जी दे सकती हैं, मतलब कि 2019 से इन्हें ये अलाउ किया गया, इसके पहले ये अलाउ नहीं था। और 2019 में ही शादी की उम्र 18 वर्ष से अधिक और उससे अधिक निर्धारित की गई। साथ ही इसी वर्ष ये निर्णय किया गया है कि महिलाओं को अब अदालत के न्यायाधीश के रूप में भी नियुक्त किया जा सकता है। तो ये सारे ऐतिहासिक फैसले लिए जा रहे हैं सऊदी अरेबिया में महिलाओं के पक्ष में।
तो आप मैप में देख सकते हैं, ये है सऊदी अरेबिया की लोकेशन, इसकी कैपिटल है रियाद, करेंसी है रियल। इसके अलावा आप देख सकते हैं ये है रेड सी, ये है मेडिटेरियन सी। इन दोनों के बीच में एक नहर मैंने आप लोगों को याद करवाई है जिसका नाम है स्वेज नहर। आसपास की यदि आप लोकेशन देखेंगे तो ये है यमन, ये है ओमान और ये है यूएई। इसे आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए यूएई का ये जो हिस्सा है ये पूरा हिस्सा नहीं है, केवल इतना हिस्सा यूएई का है। ये जो आप छोटा सा देख रहे हैं ये वाला हिस्सा ओमान के अंतर्गत आता है। ये है अरेबियन सी। हाल ही में डीआरडीओ ने देश में निर्मित सतह से हवा यानी कि सरफेस टू एयर में वॉर करने वाली किस मिसाइल का दो बार सफल परीक्षण किया है? तो डीआरडीओ के द्वारा भी हाल ही में V L S R S M missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। और कहाँ से किया गया है? ओडिशा में स्थित, मतलब कि चांदीपुर के इंटीग्रेटेड टेस्टिंग रेंज से। यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है V L S R S A M, इसकी फुल फॉर्म बनती है vertical launch short range surface to air missile और इसकी स्ट्राइक रेंज है फोर्टी टू फिफ्टी किलोमीटर। और ये एक बिल्कुल पतली मिसाइल है जो कि आकाशीय खतरे से निपटने के लिए डेवलप की गई है डीआरडीओ के द्वारा, जिसे जल्द ही नौसेना में यानी कि इंडियन नेवी में शामिल किया जाएगा। अब इसे डेवलप किया है डीआरडीओ ने। तो इसके बारे में यदि हम बात करें, डीआरडीओ की फुल फॉर्म बनती है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना की गई थी 1958 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। इसके अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में डीआरडीओ के ही द्वारा सीआरपीएफ के जवानों के लिए एक बाइक एम्बुलेंस भी डेवलप की गई है, जो कि आप इमेज में देख सकते हैं। कौन सा देश भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार देश बन गया है? तो अभी हाल ही में यूएसए को पीछे छोड़ करके जो चाइना है ये भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार देश बन गया है। अब ये सोचने वाली बात है कि भारत चाइना के बीच तनाव के बावजूद ये भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार देश कैसे बन गया। तो देखिए मेन कारण यदि देखा जाए तो 2020 में भी भारत चाइना से भारी मशीनों, दूरसंचार उपकरण जैसे कि मोबाइल वगैरह और घरेलू उपकरण जैसे कि टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, इन सभी चीज़ों के लिए चाइना पर निर्भर था। और सबसे मेन कारण है इसका भारी मशीनों का चाइना से आयात। और दोनों देशों के बीच यदि देखा जाए तो 2020 में इन दोनों देशों के बीच जो व्यापार रहा है ये था सात बिलियन डॉलर का। 2019 की तुलना में हालांकि ये पाँच बिलियन डॉलर कम था, लेकिन तब भी इस रैंकिंग को यदि आप देखेंगे तो जो चाइना है ये भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार देश बन गया है। ये जो रेशियो आप देख रहे हैं ये है चाइना का, ये है यूएस और ये है यूएई का, जिसमें कि आप देख सकते हैं 2019 में जो यूएसए था ये था भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार देश, लेकिन अब चाइना इससे आगे निकल गया है।
यहाँ कुछ फैक्ट मैंने लिखे हैं, अभी मैंने बताया है। दोनों देशों के बीच सात बिलियन डॉलर का ये व्यापार था और मेन कारण ये है कि भारी मशीनों का आयात किया गया है चाइना से, जिसके कारण ये जो रेशियो है, मतलब कि ये शीर्ष व्यापार भागीदार देश बना है चाइना। और जो भी फैक्ट है आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाएंगे। आप मैप में देख सकते हैं, ये है चाइना की लोकेशन। इसकी कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। और देखिए एशिया की जो सबसे लंबी रिवर है जिसका नाम है यांगची रिवर, ये चाइना में ही प्रवाहित होती है। एशिया की सबसे बड़ी है, लेकिन पूरे वर्ल्ड की तीसरी सबसे लंबी रिवर है। सबसे बड़ी है नील नदी, इसके बाद है अमेज़न और तीसरे स्थान पर आती है यांगची रिवर। और एशिया की ही दूसरी सबसे लंबी रिवर का नाम है हुआंगहो रिवर, या इसे आप कह सकते हैं पीली नदी। चाइना से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट यदि हम डिस्कस करें तो दुनिया का सबसे बड़ा जनगणना अभियान ये चाइना के द्वारा ही शुरू किया गया है। इसके अलावा चाइना के द्वारा कुछ समय पहले ही दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित क्लाउड कंप्यूटिंग डेटा सेंटर ये तिब्बत में बनाए जाने की घोषणा की गई है। भारत के द्वारा चंद्रयान थ्री की लॉन्चिंग कब की जाएगी? तो ये लॉन्चिंग की जाएगी अगले साल यानी कि 2022 तक। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चंद्रयान थ्री ये लॉन्च तो होना था 2021 में, लेकिन 2020 का जो साल है ये तो खाली ही गया है, क्योंकि कोरोना के कारण पूरे वर्ल्ड में ही लॉकडाउन था और जितनी भी गतिविधियां हैं ये लगभग रुक गई थी, जिसके कारण ये पोस्टपोन होते होते ये अब तय किया गया है कि इसे 2022 में गगनयान मिशन के साथ इसे भेजा जाएगा। गगनयान मिशन जो कि भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन है, ये भी भेजा जाना है, मतलब कि ये भी लॉन्च होगा 2022 में ही। अब देखिए यदि हम बात करें चंद्रयान मिशन की, तो जो पहला चंद्रयान मिशन था जो कि लॉन्च किया गया था 2008 में, दूसरा लॉन्च किया गया 2019 में और अब तीसरा लॉन्च किया जाएगा 2022 में। अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो 2024 का साल ये इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जो नासा है जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, इसके द्वारा एक मून मिशन है जिसका नाम है आर्टेमिस, ये लॉन्च किया जाएगा। ये क्यों इम्पॉर्टेंट है? तो देखिए ये पहला ऐसा मिशन होगा नासा का जिसके थ्रू ये किसी महिला को चंद्रमा पर भेजने जा रहा है। इसके अलावा खास बात ये भी है कि इसी आर्टेमिस मिशन के लिए नासा के द्वारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट बनाया गया है जिसका नाम है एस एल एस यानी कि स्पेस लॉन्च सिस्टम, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया भी था। और 2025 का साल ये भारत के लिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि भारत 2025 में अपना वीनस मिशन यानी कि शुक्र मिशन लॉन्च करेगा और इसका हिस्सेदार कौन है? तो ये है फ्रांस। तो यहाँ से हम जान लेते हैं भारत की स्पेस एजेंसी के बारे में। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। हेडक्वार्टर स्थित है बैंगलोर कर्नाटक में। बैंगलोर जिसे भारत की सिलिकॉन सिटी के नाम से भी जाना जाता है। अध्यक्ष हैं के शिवान।
ये जो पहला ह्यूमनाइड रोबोट इसरो ने लॉन्च किया था, इसका नाम है व्योम मित्र। अंतरिक्ष परिसंपत्तियों की रक्षा के लिए इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया नेत्रा, यानी कि network for space object tracking and analysis. हाल ही में किस राज्य ने जल्द ही सिंगापुर को बुद्धा चावल, सॉरी यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, इसे मैं पीडीएफ में मॉडिफाई कर दूंगी। सिंगापुर को जल्द ही बुद्धा चावल ये निर्यात किया जाएगा उत्तर प्रदेश के द्वारा। उत्तर प्रदेश का जो सिद्धार्थनगर है, यहाँ से इसका सप्लाई किया जाएगा और ऐसा फैसला अभी हाल ही में किया गया है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। ये बुद्धा चावल क्या होता है, या इसे आप कह सकते हैं काला नमक चावल, जो कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। देखिए दिखने में तो ये काला चावल दिख रहा है, लेकिन इसे छीलने पर ये कुछ इस तरह से, मतलब कि सफ़ेद कलर का हो जाता है। खास बात यह है कि इस चावल को 2012 में जीआई टैग भी मिल चुका है। तो महात्मा गौतम बुद्ध से जुड़ा होने के कारण इसका महत्व बढ़ जाता है और यही जो चावल है ये सप्लाई किया जाएगा सिंगापुर को उत्तर प्रदेश के द्वारा। तो यदि हम बात करें उत्तर प्रदेश की, इसकी राजधानी है लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल है Anandiben Patel, Dudhwa national park, Pilibhit tiger reserve दोनों स्थित हैं उत्तर प्रदेश में। प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि यानी कि स्वनिधि योजना के कार्यान्वयन में उत्तर प्रदेश रहा है टॉप पर। लैंड होल्डर्स के लिए 16 डिजिट यूनिकोड ये जारी करने की घोषणा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि पेपरलेस बजट पास करने वाला पहला राज्य ये भी बन गया है उत्तर प्रदेश। अब यदि हम बात करें सिंगापुर की, तो आप मैप में देख सकते हैं ये है सिंगापुर। इसकी कैपिटल है सिंगापुर सिटी, करेंसी है डॉलर। देखिए जो सिंगापुर है, अभी हाल ही में जो IMD global smart city index release किया गया था, इसमें ये रहा था टॉप पर, जबकि अपने भारत की तरफ से टॉप पर कौन रहा था? हैदराबाद। ओवरऑल इसकी रैंकिंग थी 85। साथ ही एडिशनल तौर पर आप ये याद रखेंगे कि जो एप्पल है, एप्पल के द्वारा दुनिया का पहला फ्लोटिंग रिटेल स्टोर ये यहीं स्थापित किया गया है, मतलब कि सिंगापुर में ही स्थापित किया गया है। हाल ही में पीडीपी यानी कि पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्यक्ष पद के लिए लगातार पांचवी बार किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त की गई हैं महबूबा मुफ्ती, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। जो महबूबा मुफ्ती है, इन्हें अगले तीन साल के लिए सर्वसम्मति से पीडीपी यानी कि पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी की लगातार पांचवी बार अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। पीडीपी इसकी स्थापना 1998 में की गई थी, इसी की अध्यक्ष बन गई है महबूबा मुफ्ती। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने गुजरात के किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया है? तो इसका आंसर आप सभी जानते हैं, दुनिया का जो सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है जो कि बनाया गया था गुजरात में, जो कि कब का बन करके तैयार हो गया था, लेकिन अब फाइनली इसका उद्घाटन किया गया है प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। और जो हमारे गृह मंत्री हैं अमित शाह जी, इन्होंने ये घोषणा की है कि इस स्टेडियम को नरेंद्र मोदी स्टेडियम के नाम से जाना जाएगा, जो कि स्थित है अहमदाबाद में। इस स्टेडियम की खास बात यह है कि इस स्टेडियम में एक लाख दस हज़ार लोगों की बैठक क्षमता है। इसी के साथ ये है दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम, जो कि साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है अहमदाबाद, यहीं पर ये बनाया गया है। अब देखिए इस क्वेश्चन में बात की जा रही है दुनिया के सबसे बड़े की, जो कि स्थित है गुजरात में। तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि कुछ समय पहले ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जब गुजरात की यात्रा पर गए थे, तब इनके द्वारा जूनागढ़ के गिरनार पहाड़ी पर दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर रोपवे इसका उद्घाटन किया गया था। भावनगर में दुनिया का सबसे बड़ा सीएनजी पोर्ट टर्मिनल बनाया गया है, जबकि इसी गांधीनगर में क्या स्थित है? तो देखिए दुनिया का जो सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम है, जो कि 1500 करोड़ की लागत से तैयार किया जाएगा, ये बनाया जाना है गुजरात की राजधानी गांधीनगर में, जो कि अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र भी है। हाल ही में सैंतालीसवें खजुराहो नृत्य महोत्सव 2021 का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है मध्य प्रदेश में। देखिए कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था मांडू फेस्टिवल के बारे में, जो कि मध्य प्रदेश के धार जिले में सेलिब्रेट किया गया था, और ये है खजुराहो नृत्य महोत्सव जो कि आयोजित किया गया है मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में। और ये भारतीय शास्त्रीय नृत्य परंपरा पर आधारित ये फेस्टिवल है जो कि मनाया जा रहा है खजुराहो में। अच्छा, जो खजुराहो के मंदिर है इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था? चंदेल शासकों के द्वारा, मतलब कि चंदेल राजपूत के द्वारा इसका निर्माण किया गया था मध्य प्रदेश में। अब यदि हम मध्य प्रदेश से ही रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो मैंने कई बार बताया है कि सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क और सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व ये स्थित है मध्य प्रदेश में। और लड़कियों के लिए पंख अभियान की शुरुआत और निमोनिया के कारण शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए सांस अभियान की शुरुआत ये मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में की गई है। कल मैंने आप लोगों को बताया था कि मध्य प्रदेश का ही एक शहर है जिसका नाम है होशंगाबाद, इसका नाम बदल करके नर्मदापुरम किया जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा अंडरपास, मतलब कि जानवरों के लिए ये जो विश्व का सबसे बड़ा अंडरपास है ये मध्य प्रदेश में ही स्थित है, जो कि पेंच टाइगर रिजर्व के बीचों बीच से होकर के गुजरता है। मध्य प्रदेश के कुछ अन्य उपनाम हैं जैसे कि सोया स्टेट, क्योंकि मध्य प्रदेश में मतलब कि भारत में सबसे ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन ये मध्य प्रदेश में ही होता है। भारत के बीचों बीच स्थित होने के कारण इसे हृदय प्रदेश कहते हैं। नदियों का मायका ये कहलाता है मध्य प्रदेश ही। गायों के संरक्षण के लिए काउ टैक्स लगाने वाला भारत का पहला राज्य ये भी मध्य प्रदेश ही है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस जियो किस राज्य का सबसे बड़ा दूरसंचार ऑपरेटर बन गया है? तो अभी हाल ही में जो जियो है ये गुजरात का सबसे बड़ा टेलीकॉम ऑपरेटर बन गया है। तो देखिए जो ट्राई है यानी कि telecom regulatory authority of India, इसके द्वारा जो रिपोर्ट रिलीज़ की गई है इसके अनुसार जियो ने गुजरात में 3.36 लाख मोबाइल नंबर को जोड़ करके और कुल 2.54 करोड़ ग्राहकों के साथ यहाँ का सबसे बड़ा दूरसंचार ऑपरेटर बन गया है और वोडाफोन आइडिया ने लगभग 1.62 लाख ग्राहक खो दिए हैं। और इसके साथ वोडाफोन आइडिया ये आ गया है दूसरे स्थान पर, जबकि रिलायंस जियो ये आ गया है टॉप पर। इसी के साथ गुजरात का सबसे बड़ा दूरसंचार ऑपरेटर ये बन गया है रिलायंस जियो ही। रिलायंस जियो से ही रिलेटेड यदि हम कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की बात करें तो आप सभी जानते हैं ये एक टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में मतलब कि जनवरी 2021 में ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 की ये जो लिस्ट जारी की गई थी, इसमें जो रिलायंस जियो है ये दुनिया का पांचवा सबसे मजबूत ब्रांड भी बना था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रबंध महानिदेशक ये कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं कोरिया गणराज्य के वुचाग्म उम। किस बैंक के बने हैं? एडीबी के। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक इसकी स्थापना की गई थी 1966 में, हेडक्वार्टर स्थित है मनीला फिलीपींस में। इसके अध्यक्ष हैं मात्सुगु अस्कावा। अच्छा, डेविड मलपास ये कौन है? तो ये वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष हैं। ये वर्ल्ड बैंक के तेरहवें क्रम के अध्यक्ष हैं जो कि बिलोंग करते हैं यूएसए से। जबकि भारतीय मूल की जो अंशुला कांत है ये वर्ल्ड बैंक में सीएफओ हैं, यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था कर्नाटक। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत की पहली डिजिटल यूनिवर्सिटी ये कहाँ स्थापित की गई है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.